हर कोई चाता है कि मेरा चेहरा चमकता रहे मेरे चेहरे पर एक तेज रहे एफ़ स्किन चमकती रहे घलो आए मेरे फेस पर तो उसके लिए मैं आप लोगों को आज दो ऐसे प्राणायाम बता दे रहा हूं जिनके करने से आपके चेहरे की स्किन चमकने लगेगी तो ज्यादा टाइम आप लोगों का नहीं लुगा उन दो ऐसे प्राणायाम के बारे में मैं आप लोगों को बता दिता हूं करने का तरीका बता दिता हूं किस तरह से करना चाहिए उससे पहले जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं जिल लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और पास वाले वैल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए जिससे के इन फ्यूचर हम को वीडियो पोस्ट करें उनका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए तो जादा देन नहीं करेंगे अब मैं आपको ये प्राणयाम बता दे रहा हूं जिन प्राणयाम के बारे में हमारे जो सास्त हैं हमारे जो योग की पुस्थ के उनमें भी लिखा ह हुआ है तो उनमें से नंबर एक पर जो प्राणयाम आता है वो आता है शीतकारी प्राणयाम करने के वैसे तो अनेकों फायदे हैं अभी हम गलोब की बात करने हैं चेहरे की स्किन पर गलोब आने के लिए हमें क्या करना चाहिए तो शीतकारी प्राणयाम के दो में फायदे में बता देता हूं एक तो चेहरे पर चमक आते हैं इंसान काम देप की तरह सुन्दर बनता है इसी तरह से लिखी थैं हमारी पुस्तकों में तो आपके चेहरे पर चमक आएगी और अगर आपको high blood pressure है तो आपके high blood pressure को भी control करने में help करेगा तो इसको करना क्या है कितनी देर क सांस छोड़ते हुए face उपर उठाएंगे एक बार देख लिजिए ध्यान से तरह से इस तरह देखिए कमर गर्दन सीधी ज्ञान मुद्रा में बैठ जाएं दीरे दीरे ऐसे सांस बाहर निकालना है एक फ़र फिर से मैं आपको दिखा देता हूँ ध्यान से समझेए दातों के बीच से जो गया पर उससे सांस लेना है फिर सांस रोक के चिल लौक लगाना है चिन को नीचे एकदम लौक लगा देना है और फिर धीरे धीरे face उपर आप तो इस तरह से यह शीतकारी प्राणयाम आपको करना है यह आपको हाइब लड़ प्रेशर को भी कंट्रोल करेंगा बीपी में भी मदद करेंगा आपके चेहरे पर भी चमक लाएगा और अगर किसी को प्यास लगती है तो प्यास लगते वक्त आपके पास पानी का एकसेस नहीं है तब आप शीतकारी प्राणयाम करेंगे तो आपकी प्यास भी दूर हो जाएगी उसके बाद नेक्स प्राणयाम है शीतली प्राणयाम इसके जैसा है बस करने का तरीका थोड़ा सा अलग है वो मैं आपको बता दूँ इसमें हम दातों के बीच से सांस ले र देखें जीप को मोल लिया इस तरह जीप को मोलना है और उससे स्वास लेना है इस तरह से एक बार फिर से करके दिखा देता हूँ इस तरह से सांस लेना है जीप से सांस रोकना है फिर सांसों को बाहर निकालना है चिल लोग का विशेज ध्यान रखिए तो इन दो प्राणयाम से क्या होता है आपके शरीर में ठंड़क बढ़ती है और आपके चेहरे की जो मांशपेसियां वो खिसती है चेहरे पर ब्लड सेर्कुलेशन बढ़ेगा जो ब्लड सेर्कुलेशन बढ़ेगा तो आपके चेहरे में चमक आने लगेगी उसके बाद देखिए यह मैंने आज आपको दो प्राणयाम बता दिये हैं आगे भी हम इस तरह की वीडियो लाते रहेंगे और इनको करना कितनी देर है और कैसे करना है कम से कम तीन-तीन मिनट दोनों प्राणयाम को करें और गर्मियों में जादा करें सर्दियों के समय में इन प्राणयाम को जादा ना करें नहीं तो आपको सर्दी भी लग सकती है तो जादा ना करें कम से कम तीन-तीन मिनट एवरी डे आप ये प्राणयाम अपने योग अभ्यास में एड करें और एक दो महीन के बाद आप देखेंगे कि आपके चेहरे पर दीरे दीरे चमक आने लगेगी और आपका confidence बढ़ने लगेगा तो ये आज की वीडियो में बस इतना ही comment करके बताईएगा कि कैसी लगी आपको वीडियो और अच्छी लगी है तो वीडियो को लोगों तक share करें और किसी topic पर आप हमसे वीडियो बनवाना चाहते हैं तो comment म में लिख दीजिए जब इन future हम कोई जिससे के हम वो comment पढ़के आपके लिए उस topic पर वीडियो लेकर आ सके चलिए मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार